तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बाद आज हम लोग स्टार्ट करेंगे मॉडर्न फिजिक्स। मॉडर्न फिजिक्स जो है किसी भी कंपटीशन के लिए स्कोरिंग टॉपिक है। स्कोरिंग इसलिए है क्योंकि ये आसान है, इसमें जो कैलकुलेशंस होते हैं वो बहुत ही छोटे छोटे कैलकुलेशंस होते हैं और इसके जो सब टॉपिक्स हैं, जैसे कि इसमें हम लोग पढ़ेंगे मैटर वेव्स के बारे में, एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में, एक्सरे के बारे में, ये सारे सब टॉपिक्स जो है कहीं ना कहीं केमिस्ट्री में भी पूछे जाते हैं। तो हम लोग एक टॉपिक प्रिपेयर करते हैं तो अपना फिजिक्स का भी एक टॉपिक प्रिपेयर हो गया और एक केमिस्ट्री का भी प्रिपेयर हो गया, इसलिए ये जो चैप्टर है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो चैप्टर है इसको हम लोग स्टार्ट करेंगे। इसमें जैसा कि मैंने बताया कई सारे सब टॉपिक्स होते हैं। तो सबसे पहला सब टॉपिक है मैटर वेव्स, और मैटर वेव्स को हम लोग स्टार्ट करेंगे with dual nature of light. कहा जाता है कि जो लाइट है इसके पास ड्यूअल नेचर होता है, मतलब ये पार्टिकल जैसा भी बिहेव करता है और वेव जैसा भी बिहेव करता है। Light behaves as particle as well as wave. तो इसका जो वेव नेचर है वो किसी किसी फेनोमेना में ऑब्जर्व होता है और किसी किसी में नहीं भी होता है। किसी किसी फेनोमेना में इसका पार्टिकल नेचर ऑब्जर्व होता है। तो जैसे कहते हैं कि ये जो डिफ्रैक्शन है, डिफ्रैक्शन हो गया या इंटरफेरेंस हो गया या कह सकते हैं कि पोलराइजेशन हो गया, polarization in diffraction, interference, polarization, the wave nature of light is observed. उसी तरह से अगर पार्टिकल नेचर ऑब्जर्व करना हो तो कहीं ना कहीं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है या क्रॉम्पटन इफेक्ट होता है, तो उसमें पार्टिकल नेचर इसका ऑब्जर्व किया जा सकता है। In photoelectric effect and Crompton effect, particle nature, the particle nature of light is observed. तो वेव नेचर का तो मतलब हम समझते हैं कि कहीं ना कहीं वेव की जो प्रॉपर्टी होती है, जैसे वेवलेंथ है, फ्रिक्वेंसी है, ये सारी चीज़ें उसमें होनी चाहिए, तब उसको कहेंगे कि वेव नेचर है। पार्टिकल नेचर का मतलब है कि जो पार्टिकल, जैसे कि कोई बॉल होता है, बॉल जैसा एक छोटा टुकड़ा होता है, उस टाइप का कुछ होना चाहिए इसके पास, है ना। तो जो आइंस्टाइन था उसने पहली बार जो लाइट है उसको एक पार्टिकल जैसा इमेजिन किया। Einstein imagined light as a particle called photon. Actually में फोटॉन क्या है? लाइट एनर्जी का पैकेट है। छोटा छोटा पैकेट के फॉर्म में जो एनर्जी है वो सोर्स से रिलीज होकर के बाहर आता है, तो उस पैकेट को हम लोग कहते हैं फोटॉन। फोटॉन जो है ये चार्जलेस होता है और मासलेस भी होता है। Photon is chargeless and massless particle. यहां पर मासलेस का मतलब है, हम लोग रेस्ट मास की बात कर रहे हैं, इसका रेस्ट मास जो है वो जीरो होना चाहिए, है ना। कहते हैं charge on photon is zero, और इसका मासलेस का मतलब है इसका रेस्ट मास वो जीरो होता है। Rest mass of photon is zero, है ना। रेस्ट मास का मतलब ये हुआ कि जैसे कोई मटेरियल है तो मटेरियल का मतलब कि उसमें कुछ मास होगा, और कुछ मास होता है रिलेटिव मास जो कि मटेरियल के motion के कारण से आता है। आइंस्टाइन ने एक और फॉर्मूला दिया था रिलेटिव मास का, जैसे जो रिलेटिव मास होता है, relative mass of matter waves, या कह सकते हैं रिलेटिव मास ऑफ ऑब्जेक्ट्स। कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसके पास रेस्ट मास हो तो उसका रिलेटिव मास हम लोग लिख सकते हैं इस तरह से MR, मतलब ये हो गया रेस्ट मास, या इसको हम लोग M लिख देते हैं, इसको रिलेटिव मास लिख देते हैं, है ना। ये जो है ऊपर मैंने M लिखा है, ये रेस्ट मास है, मतलब कि जो मटेरियल होगा हम लोग एक्चुअली में जो है वो रेस्ट मास मेजर करते हैं। मतलब अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट पर होगा तो जो भी उसका मास होगा वो जो है उसको रेस्ट मास कहा जाता है। तो इसका एक फॉर्मूला बताया आइंस्टाइन ने, 1 minus v square divided by c square, जहां पर v जो है ये हो गया वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट और c जो है स्पीड ऑफ लाइट है या वेलोसिटी ऑफ लाइट, जस्ट उसमें मैग्नीट्यूड रखना है, ठीक है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर जो v का वैल्यू है वो c से कम होना चाहिए, c से v का वैल्यू ज़्यादा हो ही नहीं सकता। ज़्यादा होने से क्या होगा कि ये टर्म निगेटिव आ जाएगा और रूट के अंदर कोई निगेटिव टर्म हो तो उसके इमेजिनरी रूट्स आते हैं, है ना। इसका मतलब इसीलिए आइंस्टाइन ने ये बोला कि किसी भी ऑब्जेक्ट का या पार्टिकल का जो वेलोसिटी है वो लाइट के स्पीड से ज़्यादा नहीं हो सकता है, है ना। जो किसी भी मटेरियल का जो स्पीड है वो लाइट के स्पीड से ज़्यादा नहीं हो सकता है, क्योंकि यहाँ से इमेजिनरी आ जा रहा है, है ना। तो ये तो हो गया, ये रिलेटिव मास का जो फॉर्मूला है ये वैसे ऑब्जेक्ट्स के लिए है जिनके पास अपना रेस्ट मास होता है, लेकिन फोटॉन जो है उसके पास अपना रेस्ट मास होता ही नहीं है, उसके पास केवल रिलेटिव मास होता है। फोटॉन हैज रिलेटिव मास, और इसका जो रिलेटिव मास है इसको हम लोग डिफाइन करते हैं उसकी kinetic energy divided by c square, यानी कि kinetic energy by c square. और यहीं से ये जो फॉर्मूला है आइंस्टाइन का जो फेमस फॉर्मूला है E is equal to mc square, ये फॉर्मूला आता है, ठीक है। तो इसमें E जो है वो फोटॉन की काइनेटिक एनर्जी है, where E is kinetic energy of photon, है ना। अब जैसा कि कहा गया कि जो फोटॉन है, फोटॉन एक पार्टिकल है, है ना। तो पार्टिकल है तो उसके पास कुछ मोमेंटम भी होगा, मोमेंटम of photon, P is equal to लिखना चाहिए उसका मास इनटू, इसका लिखेंगे मास, ये यहाँ पर रिलेटिव मास है, ध्यान रखना है कि ये जो मैंने लिखा है ये फोटॉन के लिए रिलेटिव मास है, m into सी मतलब कि मास इनटू वेलोसिटी। फोटॉन जो है लाइट के वेलोसिटी से चलेगा, लाइट के स्पीड से चलेगा, इसलिए उसका मोमेंटम हम लोग कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। और देखेंगे यहाँ से कि mc जो है वहाँ से E by C के इक्वल आएगा, E by C के इक्वल भी आ सकता है। अब E जो है इसको कई तरीके से लिखा जा सकता है, जैसे एक प्लैंक का फॉर्मूला है, Planck's formula for energy of photon. Photon की एनर्जी निकालना हो तो एक प्लैंक्स कांस्टेंट आता है और लाइट की जो फ्रीक्वेंसी है ये आता है, ये प्लैंक का फॉर्मूला है, है ना। तो जैसा कि हमने कहा कि लाइट जो है उसके पास वेव नेचर भी होता है, पार्टिकल नेचर भी होता है। तो ये जो एनर्जी लिखा है तो फोटॉन के लिए है, लेकिन फ्रीक्वेंसी तो जो है वेव का होता है, है ना। तो मैं फ्रीक्वेंसी को ऐसे भी लिख सकता हूँ, speed of wave divided by lambda. जैसे v is equal to n lambda हमने पढ़ा था साउंड वेव में या वेव ऑन स्ट्रिंग में, वैसे ही c is equal to nu lambda यहाँ पर हो गया। तो अगर मैं यहाँ पर रखता हूँ E is equal to h, nu को रख दूंगा c by lambda, है ना। तो एनर्जी जो है फोटॉन का ये हो गया hc divided by lambda. तो फोटॉन की एनर्जी हम लोग h new भी लिख सकते हैं, hc by lambda भी लिख सकते हैं। और इसी हिसाब से हम लोग इसका अगर वेवलेंथ निकालें, वेवलेंथ ऑफ फोटॉन, है ना, फोटॉन का जो वेवलेंथ है लैम्डा, इसको हम लोग लिख सकते हैं यहाँ से देखें, यहाँ से लिखा जाएगा तो यह आएगा h c by E, h c divided by E, h divide by E by C को यहाँ से मैं p के इक्वल लिख सकता हूँ, तो h by P आ जाएगा। तो लैम्डा की वैल्यू हो गई h by P.
है ना। तो ये सारे फॉर्मूले हैं कुछ, ये सारे फॉर्मूले केवल फोटॉन के लिए वैलिड हैं, किसी भी जो ऐसे ऑब्जेक्ट के लिए वैलिड नहीं है जिनके पास रेस्ट मास होता हो, है ना। सारे मतलब जो भी फोटॉन्स होते हैं, फोटॉन्स में जैसे एक्सरे भी हो सकता है, है ना, गामा रे भी हो सकता है, या जो अपने पास जो लाइट आता है उसके अंदर ही फोटॉन है सब, तो उनके लिए ये जो फॉर्मूले हैं ये वैलिड होते हैं। अगर हम लोग यहाँ पर ग्राफ प्लॉट करने की कोशिश करें, है ना, जैसे एनर्जी और मास का रिलेशन, एनर्जी ऑफ फोटॉन और ये रिलेटिव मास ऑफ फोटॉन, तो हमें पता है formula E is equal to mc square होता है। तो यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि E जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू m हो जाएगा, क्योंकि c तो कांस्टेंट रहता है। तो यहाँ पर ये जो ग्राफ आएगा कुछ ऐसा आ जाएगा। इसी तरह से जो है अगर हम लोग एनर्जी और P का ग्राफ प्लॉट करें, यहां देखेंगे एनर्जी और P का, तो E is equal to P into C लिखा जा सकता है। E is equal to P into C, यानी E is directly proportional to P। तो एनर्जी और मोमेंटम का ग्राफ ऐसा होता है, ये सिर्फ फोटॉन के लिए है। इसी तरह से अगर हम लोग ग्राफ प्लॉट करें लैम्डा और P का, तो लैम्डा और P में एक रिलेशन होता है, यह आ जाएगा lambda into P is equal to H is equal to constant, है ना। तो ऐसा इक्वेशन हम लोग पढ़ते हैं, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है, x into y is equal to constant, इसका ग्राफ आता है x into y is equal to constant, इसको रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बोला जाता है। इसका ग्राफ कुछ ऐसा आता है। तो वैसे ही यहाँ पर है लैम्डा है y के जगह पर और x axis पर p है, तो इन दोनों का प्रोडक्ट कांस्टेंट है, है ना। तो इस अगर दोनों का प्रोडक्ट कांस्टेंट होने का मतलब ये हुआ कि एक क्वांटिटी बढ़ेगा तो दूसरा क्वांटिटी घटेगा, और एक घटेगा तो दूसरा बढ़ेगा। तो इसलिए ऐसा आ रहा है, एक जब बड़ा है तो दूसरा कम है, और जैसे ये पहला वाला जो है ये घटता जा रहा है तो दूसरा वाला बढ़ता जा रहा है, है ना। तो ये ऐसा ग्राफ आता है इसका, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। ठीक, अगला ग्राफ जो है हम लोग प्लॉट करेंगे लैम्डा और यहाँ पर लैम्डा और ई का प्लॉट कर सकते हैं, लैम्डा और ई का। तो लैम्डा और ई में जो रिलेशन है यहां से देख सकते हैं, E into lambda is equal to h c, E into lambda is equal to h c। Planck's constant भी जो है कांस्टेंट होता है, स्पीड ऑफ लाइट भी कांस्टेंट होता है, तो ये पूरा कांस्टेंट हो गया। तो ये भी तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला जैसा ही आ गया, x into y is equal to constant जैसा। तो इसका ग्राफ भी कुछ इस तरह से आएगा, है ना। तो अभी जो भी कहानी हमने पढ़ी है ये सारा जो है सब कुछ केवल फोटॉन के लिए है। हम लोग मैटर वेव किसको कहते हैं? मैटर वेव्स वैसे ऑब्जेक्ट्स के लिए कहा जाता है जिन ऑब्जेक्ट के पास जो है रेस्ट मास होता है और वो वेव नेचर को एग्जिबिट करते हैं, है ना। तो वैसे ऑब्जेक्ट्स के लिए मैटर वेव वर्ड यूज किया जाता है और उनके लिए जो फॉर्मूले हैं ये सारे ये यूज नहीं होते हैं, ये सिर्फ फोटॉन के लिए यूज में आता है। तो मैटर वेव्स किसको कहते हैं, उनके लिए एनर्जी का इक्वेशन, वेवलेंथ का इक्वेशन या मोमेंटम का इक्वेशन क्या होता है वो अभी हम लोग यहाँ पर समझेंगे। जिस तरह से आइंस्टाइन ने कहा कि लाइट के पास वेव नेचर और पार्टिकल नेचर दोनों होते हैं, उसी तरह से डी ब्रोगली ने कहा कि जितने भी मूविंग बॉडीज होते हैं उनके पास भी वेव नेचर और पार्टिकल नेचर दोनों होते हैं। तो डी ब्रोगली ने कहा, according to de Broglie all the moving objects having rest mass possesses both wave nature as well as particle nature। और ये जो मूविंग बॉडीज जो भी वेव्स को जनरेट करते हैं उस वेव को इन्होंने नाम भी दिया, नाम दिया मैटर वेव्स, है ना। तो ये कहा जा सकता है de Broglie named the waves generated by moving objects having rest mass as matter waves।
है ना। एक तो लाइट वेव हो गया और ये मैटर वेव्स है, दोनों में फर्क है। लाइट वेव जो है कंप्लीटली उसके पास जो है कोई भी रेस्ट मास नहीं होता, और ये जो मैटर वेव्स है ये ऐसे वेव्स के बारे में है जिनके पास रेस्ट मास होता है, है ना। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है। अब जो है अगर वेव जैसा बिहेव करते हैं तो वेव के पास वेवलेंथ भी होता है, फ्रिक्वेंसी भी होता है। तो वेवलेंथ फाइंड करने के लिए एक फॉर्मूला बताया कि wavelength of matter waves can be found by lambda is equal to h by p। ये जो फॉर्मूला है ये तो फोटोन के लिए भी आया था, लेकिन इसमें थोड़ा सा फर्क है। जो मोमेंटम वाला पार्ट है, है ना, जो मोमेंटम वाला पार्ट है फोटोन के लिए अलग होता है और मैटर वेव्स के लिए अलग होता है, है ना। इसके लिए लिखेंगे P जो है m into we होता है। अब ध्यान रखना है कि मैटर वेव्स में जो m है ये रेस्ट मास होता है, जबकि फोटोन के केस में लगते थे h by m c, m वहां पर रिलेटिव मास होता था, motion के कारण से जो मास आता था वो होता था, है ना। तो ये हो गया, इसको हम लोग लिख सकते हैं इस तरह से, where m is rest mass of moving objects, और जो v है ये हो गया स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट्स। तो इस तरह से वेवलेंथ की वैल्यू निकाल सकते हैं। और ये जो P होता है यानी कि जो मोमेंटम होता है, मोमेंटम को हम लोग लिख सकते हैं P is equal to, या जो एनर्जी होता है kinetic energy of moving objects having rest mass. ऐसा ऑब्जेक्ट जिसके पास रेस्ट मास होता है उनकी काइनेटिक एनर्जी को हम लोग लिखते हैं हाफ mv square, इस तरह से लिखते हैं। और इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं E is equal to half mv square था, इसमें इसको m square कर सकते हैं, नीचे m से डिवाइड कर सकते हैं, m से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो गया p square by 2m। यानी जो मोमेंटम है इसको लिखा जा सकता है अंडर रूट 2me। तो जो वेवलेंथ है, वेवलेंथ को लिखा जा सकता है lambda is equal to h by p is equal to h by mv is equal to h by under root 2me। ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर m जो है ये रेस्ट मास है, ठीक। अब इसने ये कहा डी ब्रोगली ने कि जितने भी मूविंग ऑब्जेक्ट्स हैं सबके पास वेव नेचर होता तो है, लेकिन वेव नेचर हमेशा ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता है। वेव नेचर कब ऑब्जर्व कर सकते हैं? जब उस ऑब्जेक्ट का जो साइज है, जो डायमेंशन है, वो इस वेवलेंथ के कंपेरेबल हो। जब कंपेरेबल होगा तो उसका वेव नेचर ऑब्जर्व किया जा सकता है, अदरवाइज नहीं किया जा सकता है, है ना। Wave nature of matter waves can be observed only when their wavelength is comparable to their size or dimensions, है ना। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे किसी ऑब्जेक्ट का जो motion में है उसका वेवलेंथ मान लेते हैं कि मीटर में है और उसका जो साइज है वो भी मीटर में है, तो कह सकते हैं कि कंपेरेबल है, तो उस केस में उसका वेव नेचर ऑब्जर्व किया जा सकता है। अब ऐसा हो कि उसका वेवलेंथ एंगस्ट्रम में है और साइज जो है वो किलोमीटर में है, तो उस केस में दोनों का कोई कंपेरिजन नहीं है, वेवलेंथ बहुत ही छोटा है साइज से, तो उस केस में हम लोग उस मैटर वेव का जो वेव नेचर है वो ऑब्जर्व नहीं कर सकते। वेव नेचर उसके पास होगा ज़रूर, लेकिन उसको हम लोग देख नहीं सकते, उसको ऑब्जर्व नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन मैंने बताया है, ये इस इक्वेशन से हम लोग कई डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स के वेवलेंथ फाइंड कर सकते हैं। जैसे कोई चार्ज पार्टिकल है, है ना, फॉर अ चार्ज पार्टिकल, कई बार क्वेश्चन आता है कि एक चार्ज पार्टिकल है उसको किसी पोटेंशियल डिफरेंस तक जो है एक्सेलरेट कर दिया गया, एक्सेलरेट करने से जो है उसके पास कितना वेवलेंथ आएगा ये हमें बताना। एक्सेलरेट करने से क्या होगा, उसके पास motion आ जाएगा, motion आ जाएगा तो उसके पास वेव नेचर भी आएगा, तो उसका वेवलेंथ क्या होगा ये हमें पता करना होता है। तो for a charge particle accelerated to potential difference delta V, delta V जो है पोटेंशियल डिफरेंस है, तो हमें पता है कि जो वर्क डन होता है अगर किसी पोटेंशियल डिफरेंस तक एक्सेलरेट करेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड उसको उस पर वर्क करेगा, वर्क करके उसको काइनेटिक एनर्जी देगा। तो वर्क डन तो लिखते हैं चार्ज इनटू पोटेंशियल डिफरेंस, और जितना वर्क होगा उतनी ही उसके पास काइनेटिक एनर्जी आएगी। इसको हम लोग ये भी लिख सकते हैं। तो इस हिसाब से इसका जो वेवलेंथ आएगा इसके लिए इस केस में, मतलब कि चार्ज पार्टिकल का वेवलेंथ निकालेंगे तो h divided by under root 2me, जो ये फॉर्मूला है इसमें e का जो वैल्यू है वो यहाँ से रख देंगे, तो ये हो जाएगा lambda is equal to h divided by under root 2m, e के जगह पर रखेंगे q into delta we, ये आ जाएगा। इसी तरह से कोई गैसियस मॉलिक्यूल है, गैसियस मॉलिक्यूल हमें पता है कि स्पेस में जो है हमेशा motion में रहता है और उसके पास जो काइनेटिक एनर्जी है वो टेम्परेचर के साथ में बढ़ता रहता है, है ना। तो कह सकते हैं फॉर गैसियस मॉलिक्यूल्स, गैसियस मॉलिक्यूल्स की जो एनर्जी होती है उसको हम लोग लिखते हैं translational kinetic energy 3/2 kT। Translational degree of freedom 3 होता है, के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है और टी जो है एब्सोल्यूट टेम्परेचर होता है, है ना। तो ये तो काइनेटिक एनर्जी होगी किसी मॉलिक्यूल की। तो अगर इसका वेवलेंथ निकालेंगे तो इसका वेवलेंथ आ जाएगा lambda is equal to h divided by under root 2m into E के जगह पर रखेंगे 3/2 kT। 2 और 2 कैंसिल हो गया, तो लैम्डा का वैल्यू हो जाएगा h divided by under root 3m kT, ये आ गया, है ना। उसी तरह से अगर कोई थर्मल न्यूट्रॉन है, for thermal neutron, thermal neutron का मतलब ये है कि इसके पास भी कुछ टेम्परेचर है, टेम्परेचर है मतलब थर्मल एनर्जी है, तो इसके पास कुछ काइनेटिक एनर्जी आएगी। इसकी भी काइनेटिक एनर्जी गैसियस मॉलिक्यूल जैसे ही लिखेंगे, मतलब कि 3/2 kT। तो इसका भी जो वेवलेंथ है वो इतना ही आएगा जितना कि गैसियस मॉलिक्यूल के लिए डिफाइन करते हैं, है ना। तो इसको मैं लिख सकता हूँ lambda is equal to h divided by under root 3m kT, है ना। जो गैसियस मॉलिक्यूल के लिए वेवलेंथ का फॉर्मूला आया था थर्मल न्यूट्रॉन के लिए उतना ही आया है। बस यहाँ पर m क्या है, इस गैसियस मॉलिक्यूल का मास है, यहाँ पर m जो है उस न्यूट्रॉन का मास है, ठीक है, बस ये फर्क है। T जो है टेम्परेचर है, यहाँ पर K Boltzmann constant है।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो भी मैंने तीन यहाँ पर एग्जाम्पल्स लिखे हैं छोटे छोटे, इसमें सारे पार्टिकल जो है उनके पास रेस्ट मास होता है। जो चार्ज पार्टिकल होगा उसके पास भी रेस्ट मास होता है। जैसा कि हम लोग पढ़ते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में कि जो चार्ज है वो बिना मास के एग्जिस्ट नहीं कर सकता, इसके पास मास होता है। गैसियस मॉलिक्यूल्स के पास भी अपना मास होता है, न्यूट्रॉन के पास भी अपना मास होता है। तो ये ऐसे पार्टिकल्स हैं जिनके पास अपना रेस्ट मास होता है, इनके लिए ही ये जो फॉर्मूला है ये वैलिड है। फोटोन के लिए ये फॉर्मूला वैलिड नहीं है। फोटोन के लिए इसलिए हमने फॉर्मूला भी डिफरेंट बताया था, ग्राफ भी डिफरेंट बताया था, है ना। अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि मैटर वेव्स के केस में जो ग्राफ है वो कैसा आता है। तो सबसे पहले ग्राफ प्लॉट करते हैं एनर्जी और मोमेंटम का। अगर देखा जाए कि अगर इधर है एनर्जी, है ना, और इधर है मोमेंटम, तो ये इक्वेशन जो आएगा E is equal to जो है p square by 2m, है ना। जैसे होता है y is equal to bx square होता है, पैराबोला ओपनिंग अपवर्ड्स, कुछ वैसा ही है यहाँ पर, है ना। x axis पर p रखा है और y axis पर e रखा है, तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा आएगा। इसी तरह से अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पर जो वेवलेंथ है, वेवलेंथ का और मोमेंटम का, तो वेवलेंथ और मोमेंटम का जो रिलेशन है ये बिल्कुल वैसा ही रिलेशन है जैसा कि हमने फोटोन के केस में पढ़ा था, lambda is equal to h by p। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि lambda into p is equal to h। तो ये x into y is equal to constant जो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला था वैसा ग्राफ आएगा। फोटोन के केस में भी ये ऐसा ही आता था, ये वाला फोटोन के केस में आता था स्ट्रेट लाइन यहाँ पर, क्योंकि फोटोन के केस में इक्वेशन आता था E is equal to P into C, तो C तो कांस्टेंट है, E proportional to P हो जाता था, स्ट्रेट लाइन आता था। जबकि मैटर वेव्स के केस में ये पैराबोला ओपनिंग अपवर्ड्स आ रहा है, है ना। अगर हम लोग प्लॉट करेंगे lambda lambda versus root E, जैसे देखेंगे यहाँ पर ये लैम्डा है और ये है h by root 2m into E, इसमें से 2m और h तो कांस्टेंट है, तो हम लोग इसमें ये कह सकते हैं कि lambda into root E is equal to constant, बाकी जो है h by root 2m constant हो जाएगा। तो लैम्डा इंटू रूट ई, यहाँ पर रूट ई रखा हमने, तो ये होगा y into x is equal to constant. X axis पर रूट ई रखा हुआ है और वाई एक्सिस पर लैम्डा रखा हुआ है, तो ये भी रेक्टेंगुलर हाइपरबोला जैसा ग्राफ आ गया है ना। अब हम लोग क्या करेंगे कि इस मैटर वेव से रिलेटेड एक एग्जाम्पल करते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है, calculate the wavelength associated with motion of earth. मतलब अर्थ को अगर एक मैटर वेव जैसा माना जाए, इसका जो motion के कारण जो वेव जनरेट होगा उसको मैटर वेव माना जाए, जिसमें कि अर्थ की वेलोसिटी दी हुई है 3 × 10⁶ मीटर पर सेकेंड और अर्थ का अपना मास दिया है 6 × 10⁻24 kg। हमें बताना है कि इसके motion के कारण जो वेव जनरेट होगा उसका वेवलेंथ क्या होगा, है ना। यानी कि इस मैटर वेव का वेवलेंथ निकालना है, तो ये आएगा h by m into v। H का वैल्यू होता है 6.6 × 10⁻34, जो भी ऐसा यूनिट होता है इसमें ये आता है, है ना। और मास यहाँ पर दिया गया है 6 × 10⁻24 kg में, ये भी ऐसा यूनिट है। और जो वेलोसिटी है अर्थ का वो दिया गया है 3 × 10⁶ मीटर पर सेकेंड। स्पीड काफ़ी ज़्यादा दिया हुआ है, फिर भी देखेंगे कि कैलकुलेट करने के बाद ये जो वैल्यू आएगा ये आएगा कुछ इस तरह से 3.67 × 10⁻65 मीटर, है ना। ये आ गया वेवलेंथ। तो देख सकते हैं कि एंगस्ट्रम में होता है 10⁻10, यानी ये एंगस्ट्रम से भी बहुत ही छोटा है, ठीक। इसका जो वेवलेंथ है वो बहुत ही छोटा है, जबकि अर्थ का जो साइज होता है, रेडियस हम लोगों को पता है 6400 किलोमीटर होता है। मतलब अर्थ का जो डायमेंशन है वो किलोमीटर में है और उसका जो वेवलेंथ है वो एंगस्ट्रम से भी बहुत ही छोटा है, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि अर्थ के पास जो है वो वेव नेचर है तो ज़रूर, लेकिन उसको हम लोग ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पर वेवलेंथ बहुत ही कम आया है रिलेटिव टू इट्स डायमेंशन, है ना। तो कहा जा सकता है कि wave nature of earth can not be observed. जैसा कि डी ब्रोगली ने बताया कि अगर वेवलेंथ डायमेंशन से कंपेरेबल नहीं होगा तो वेव नेचर ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता, इसलिए यहाँ पर अर्थ का वेव नेचर ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता है। तो मैटर वेव से रिलेटेड अभी तक हमने जो भी थ्योरी पढ़ी है उससे रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल्स करेंगे जो कि एनसीईआरटी में सॉल्व एग्जाम्पल के फॉर्म में दिया गया है। तो जैसे ये पहला एग्जाम्पल देखेंगे, इसमें पूछा गया है what is the de Broglie wavelength associated with An electron moving with a speed of 5.4 into 10⁶ meter per second and a ball of mass 150 gram traveling at speed 30 meter per second. तो सबसे पहले हम लोग ये वाला केस करेंगे। हमें पता है कि जो डी ब्रोगली वेवलेंथ है उसके लिए हम लोग फॉर्मूला यूज करते हैं lambda is equal to h by p। तो पहले वाले केस में h जो है हम लोग रखेंगे 6.63 into 10 to the power minus 34 SI unit में रखेंगे। और ये है मोमेंटम। मोमेंटम का मतलब होता है मास इंटू वेलोसिटी। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन का मास हम लोग लेते हैं 9.11 into 10 power minus 31 kg into velocity, इसकी वेलोसिटी दी गई है 5.4 into 10 to the power 6 metre per second. ध्यान रखना है, इसको भी हमने SI unit में रखा है, मास को भी SI unit में रखा है और वेलोसिटी को भी SI unit में रखा है। जब आप इसको सोल्व करेंगे तो ये आएगा 1.35 into 10 to the power minus 10 metre, या इसको हम लोग ऐसे रख सकते हैं 1.35 एंगस्ट्रम, है ना, इतना वेवलेंथ आ जाएगा। अब आते हैं दूसरे वाले केस में। दूसरे वाले केस में पूछा गया है a ball of mass 150 gram travelling at speed 30 metre per second. तो इस केस में भी h का तो वैल्यू पहले जैसा ही रहेगा क्योंकि ये कांस्टेंट है, प्लैंक्स कांस्टेंट है, 6.63 into 10 power minus 34 divided by mass of the ball 150 gram दिया गया है, तो 150 इंटू 10 पावर माइनस 3 ये किलोग्राम में हो गया, इसका स्पीड है 30, है ना। जब इसको आप सोल्व करेंगे तो ये आएगा 1.47 into 10 to the power minus 34 metre, है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो वेवलेंथ है, वेवलेंथ आया है एंगस्ट्रम में, और इलेक्ट्रॉन का जो साइज होता है वो भी एंगस्ट्रम में होता है, ठीक है। जबकि बॉल का साइज काफ़ी बड़ा है और इसका वेवलेंथ देखेंगे बहुत छोटा है, मतलब इतना छोटा है कि इसको हम लोग मेजर नहीं कर सकते, इसको मेजर करने के लिए अपने पास कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं होते, है ना। तो कह सकते हैं कि इस केस में, स्पेशली इलेक्ट्रॉन के केस में, है ना, आप देख सकते हैं कि चूंकि वेवलेंथ और साइज कंपेरेबल है तो इसमें हम लोग ये कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन का वेव नेचर ऑब्जर्व किया जा सकता है, जबकि इस बॉल का वेव नेचर ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता। हालांकि इसके पास भी वेव नेचर है, इसका वेवलेंथ है, लेकिन इसका वेव नेचर ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता, ठीक। इसके बाद आते हैं अगले एग्जाम्पल पर। अगले एग्जाम्पल में कहा गया है an electron, an alpha particle and a proton have same kinetic energy, which of these particles has the shortest de Broglie wavelength. तो डी ब्रोगली वेवलेंथ का जो फॉर्मूला है, जैसा कि हमने पिछले क्वेश्चन में यूज किया है, ये होता है h by p।
है ना, और ये होता है h by m into v। अगर बात करें काइनेटिक एनर्जी की, तो काइनेटिक एनर्जी को हम लोग लिख सकते हैं हाफ mv square, है ना। तो इसको मैं लिख सकता हूँ 1/2 m into mv का होल स्क्वायर, m से ऊपर नीचे मैंने मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो गया p square by 2m। तो देखेंगे यहाँ से p का वैल्यू आएगा अंडर रूट 2m into k। तो ये जो वेवलेंथ का फॉर्मूला है lambda is equal to h by p, इसमें अगर p का वैल्यू काइनेटिक एनर्जी का टर्म में रखेंगे अंडर रूट 2mk, है ना, तो देखेंगे कि इस क्वेश्चन में जो h है वो कांस्टेंट है, जो k है काइनेटिक एनर्जी सबकी बराबर दी गई है, चाहे इलेक्ट्रॉन हो चाहे अल्फा पार्टिकल हो या प्रोटॉन हो, सबके लिए काइनेटिक एनर्जी इक्वल दिया गया है। तो डिफरेंट क्या होगा, मास, है ना। जिसका मास सबसे ज़्यादा होगा उसका वेवलेंथ सबसे कम आएगा। तो हमें पता है अल्फा पार्टिकल का मास जो है सबसे ज़्यादा होता है, इन तीनों में से जो दिया हुआ है, जो तीनों पार्टिकल दिए गए हैं उनमें सबसे ज़्यादा मास किसका होता है, अल्फा पार्टिकल का। तो अल्फा पार्टिकल का मास ज़्यादा है तो उसका वेवलेंथ जो है सबसे कम आएगा। तो कह सकते हैं so alpha particle has the shortest de Broglie wavelength ना। अगले एग्जाम्पल पर आते हैं। इस एग्जाम्पल में देखेंगे कहा गया है particle is moving 3 times as fast as electron, मतलब जो पार्टिकल है उसकी वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी का 3 गुना है, है ना। फिर आगे बोला गया the ratio of the de Broglie wavelength of the particle to that of the electron is 1.813 into 10⁻⁴, है ना। डी ब्रोगली वेवलेंथ पार्टिकल का और इलेक्ट्रॉन का ये जो रेशियो है ये हमारे हिसाब से कितना होता है, ये होता है मास, ये h divided by momentum of particle और फिर h divided by momentum of electron, ऐसे लिखेंगे तो h और h cancel हो जाएगा, momentum of electron divided by momentum of particle. तो मोमेंटम का मतलब होता है mass of electron into velocity of electron, और पार्टिकल के लिए लिखेंगे mass of particle into velocity of particle, ठीक है। ये जो रेशियो है ये दिया गया है 1.813 into 10 to the power -4। ठीक, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो VE by VP है ना, वो आएगा 1/3। तो इसको मैं लिख सकता हूँ ME by MP into 1/3। ठीक है, यहाँ पर जो VE by VP 1/3 आएगा, VE by VP को 1/3 हमने रख दिया। अब यहाँ पर पूछा क्या गया है, calculate the mass of particle and identify the particle. तो इसमें से अगर मास ऑफ पार्टिकल कैलकुलेट करना हो तो mass of electron by 3 divided by 1.813 into 10 to the power -4 ये आएगा। तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन हमें पता है ये होता है 9.11 into 10 power -31 kg divided by 3 into 1.813 into 10 to the power -4। इसको आप जब कैलकुलेट करेंगे तो ये आएगा 1.675 into 10 to the power -27 kg। ठीक है, ये भी kg में था और इसलिए kg में आया। तो अगर आपको याद हो तो ये जो मास है ये प्रोटॉन का मास होता है या न्यूट्रॉन का मास होता है, दोनों का मास अप्रोक्सीमेटली इक्वल माना जा सकता है, है ना। तो इसमें हम लोग ये कर सकते हैं कि ये जो पार्टिकल है वो या तो प्रोटॉन होगा या न्यूट्रॉन होगा, है ना। So particle can be proton और न्यूट्रॉन। ठीक, तो मैटर वेव से रिलेटेड एक और एग्जांपल है। इसमें कहा गया है what is the de Broglie wavelength associated with an electron accelerated through a potential difference of 100 volt. तो अगर आपको ध्यान हो जो मैंने थ्योरी बताया अभी, उस थ्योरी में हमने क्या देखा कि जो काइनेटिक एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी हम लोग लिखते हैं ये चार्ज इनटू पोटेंशियल डिफरेंस। यहाँ पर चार्ज जो है वो इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज आएगा ई रखेंगे और पोटेंशियल डिफरेंस दिया गया 100 वोल्ट, है ना। तो इस केस में डी ब्रोगली वेवलेंथ जो है वो होता है h divided by under root 2m into kinetic energy, जैसा आपने पिछले वाले क्वेश्चन में किया था, है ना। तो यहाँ पर h का वैल्यू रखेंगे 6.63 into 10 to the power -34 SI unit में, under root 2, mass of electron रखेंगे 9.11 into 10 to the power -31 into kinetic energy यहाँ से रखेंगे, ये जो इलेक्ट्रॉनिक चार्ज होता है ये होता है 1.6 into 10 to the power -19 इंटू 100 वोल्ट, ठीक है। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आएगा 1.23 into 10 to the power -10 metre, या इसको आप कह सकते हैं 1.23 एंगस्ट्रम, है ना। तो यहाँ पर ये जो है वेवलेंथ आएगा।